हेलो एवरीवन, आज है 11 अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे HCL Tech के बारे में। देखिए एक हज़ार तीन सौ रुपये का ये शेयर है, डेढ़ परसेंट की गिरावट आज हमें देखने को मिली है। और अगर आप मेरे चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जिस दिन टीसीएस के रिजल्ट्स आए थे लास्ट फ्राइडे को, तभी मैंने वीडियो बनाकर कहा था कि हर बार एक चीज़ देखने को मिली है। अगर हम टीसीएस की बात करें, देखिए इसी के कॉन्टेक्स्ट में हम बात करेंगे क्योंकि इसके भी भैया रिजल्ट आने हैं, तो इसी के कॉन्टेक्स्ट में हम बात करेंगे क्योंकि साढ़े पाँच परसेंट की एक बहुत बड़ी गिरावट है, जबकि आज मार्केट भैया बड़े ही अच्छे मूड में था। फिर भी टीसीएस में गिरावट है, रिजल्ट्स इनके आए थे तभी मैंने वीडियो बनाया था दो दिन पहले ही, फ्राइडे, फ्राइडे को इसके जब रिजल्ट्स आए थे तभी मैंने वीडियो बनाकर कहा था कि देखिए नतीजे तो बहुत ही शानदार आए हैं, लेकिन एक टेंडेंसी रही है IT कंपनियों की कि जब भी नतीजे आते हैं उसके अगले दिन ये शेयर टूटते हैं। पिछली बार भी ऐसा ही देखने को मिला था, इस बार भी ऐसा ही देखने को मिला है। तो जाहिर सी बात है HCL Tech में भी आज गिरावट है, हल्की सी गिरावट है। हालांकि रिजल्ट्स अगर हम देखें टीसीएस के तो बहुत ही शानदार है, नतीजे खराब नहीं है, बहुत ही शानदार रिजल्ट्स इनके आए थे। चाहे सेलिंग की बात करें, प्रॉफिट्स की बात करें, नीचे के लेवल पर टीसीएस में खरीदारी के ही मौके बनने वाले हैं, तो इसके ऊपर नजर रखिए। लेकिन बात करते हैं एचसीएल की, एक हज़ार तीन सौ रुपये का शेयर, इसके भी नतीजे आने वाले हैं। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है, कहाँ मौके बनेंगे और क्या करना चाहिए। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो T C S, sorry, HCL technology आज हल्की सी गिरावट है डेढ़ परसेंट की। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो साढ़े आठ परसेंट का बढ़िया ग्रोथ आया है। यहाँ पर तकरीबन बारह सौ रुपये से भी नीचे शेयर गया था, बढ़िया रफ्तार पकड़ी, वापस टूटा, वापस तेजी, वापस गिरावट। और मुझे लगता है कि शायद थोड़ी बहुत गिरावट यहाँ पर देखने को मिल सकती है। सेम टीसीएस का ही एग्जाम्पल मैं दूंगा, अच्छी रफ्तार इसमें देखने को मिली थी, लेकिन नतीजे बहुत शानदार आने के बावजूद भी गिरावट है। और ये मैंने पिछली बार भी कहा था। और यहाँ पर भी देखो जो रफ्तार बनी है भैया HCL Tech में, ये बहुत शानदार है, बहुत शानदार रफ्तार है। एचसीएल में ऐसी रफ्तार जनरली ज़्यादातर देखने को मिलती नहीं है इतने शॉर्ट टर्म में, लेकिन देखने को मिल गई इस बार, बहुत अच्छी रफ्तार आई। लेकिन प्रॉफिट बुकिंग है और शायद थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। वीडियो में हम एंड में बात भी करेंगे कि कौन सा लेवल खरीदारी के लिए सही रहेगा। उससे पहले अगर हम देखें तो लार्ज कैप शेयर है ये, तकरीबन तीन लाख पचपन हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है और वॉल्यूम ट्रेड 52 लाख से भी ज़्यादा के इसके नज़र आए हैं। शेयर होल्डिंग की अगर हम बात करने जाएं तो 43.87% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 23.22% की होल्डिंग एफआईएस लेकर बैठे हैं। म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस कंपनी अच्छी खासी होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। और देखिए डिविडेंड बहुत अच्छा पे कर रहा है ये। देखिए IT company अगर अपने चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो मैंने हमेशा कहा है कि विप्रो, इन्फोसिस, एचसीएल, टीसीएस खरीदो भाई साहब, और इन्फो एज भी यहाँ पर खरीदो।
हर लेवल पर खरीदो, जब भी टूटे तब तब खरीदो, तीन चार साल के लिए खरीदो, डरने वाली बात यहाँ पर नहीं है। लेकिन हाँ, एक सर्टन लेवल पर पहुंचने के बाद जब एक प्रॉफिट बुकिंग आती है तो नीचे के लेवल पर बाय करना चाहिए। ऑल टाइम हाइस पे जब बैठा हो तब भैया शक्तिमान बनने की ज़रूरत नहीं है उस लेवल पर। यहाँ पर अगर हम देखें तो सत्रह प्रतिशत लोग बेचने की बात कर रहे हैं, अस्सी परसेंट के आसपास लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं। और तो और कंपनी के टारगेट एक हज़ार चार सौ रुपये के टारगेट मोतीलाल ओसवाल ने दिए हुए, हालांकि इनके सालाना टारगेट रहते हैं। यहाँ पर देखें तो रेवेन्यू में बढ़िया उछाल है, कोई शक की बात नहीं है यहाँ पर, और हर साल का रेवेन्यू पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा है। प्रॉफिट देखें तो हर साल का प्रॉफिट पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा है, ग्यारह हज़ार एक सौ सत्तर करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है भैया, कोई छोटा मोटा प्रॉफिट नहीं है, ये शानदार प्रॉफिट है, बेहतरीन प्रॉफिट है। एच सी एल हालांकि करंट प्राइस थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन फिर भी सब कुछ हरे निशान में, लॉन्ग टर्म में अच्छा पैसा बना है, अच्छा डिविडेंड पे करता है ये शेयर, अभी भी अच्छा मौका है खरीदारी का, कोई भी रेड फ्लैग नज़र नहीं आ रहे हैं। सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर अवेलेबल है, बत्तीस का इसका पी है जबकि सेक्टर पी चालीस का है। अस्सी प्रतिशत एनालिस्ट कहते हैं खरीदो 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 खरीदो। मेरी भी मानना यही है कि भैया खरीदारी कर सकते हो यहाँ पर। पहली चीज़ खरीदारी करी है तो बने रहिए, ठीक है। अब सेकंड चीज़ की बात करते हैं कि खरीदारी अब अगर खरीदारी नहीं करी है तो फ्रेश बाइंग कहाँ पर करें, किस लेवल पर करें। तो मेरे हिसाब से बारह सौ रुपये का जो लेवल है वो मुझे खरीदारी के लिए अच्छा लगता है और वहाँ पर आपको खरीदारी करनी चाहिए। और दूसरी बात देखिए, मार्केट ना भैया बढ़िया लेवल पर बैठा हुआ है और देखिए मैं हर वीडियोस में कह रहा हूँ, पिछले एक हफ्ते से ये चीज़ मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, कि मार्केट ऑल टाइम हाई से बैठा हुआ है, दिवाली तक अच्छी रफ्तार पकड़ती हुई नजर आएगी मार्केट में, लेकिन दिवाली के बाद एक प्रॉफिट बुकिंग भी आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है, और बड़ी वाली प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है वो। तो नज़र रखिएगा मार्केट में अच्छे शेयर्स के ऊपर, जब भी गिरे थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी ऐड करिए और थोड़ा सा पैसा बचा के रखिएगा, ठीक है। एक साथ सारा का सारा पैसा मत फूक और डालिएगा यहाँ पर, पैसा बचा के रखिए थोड़ा बहुत, ताकि जब दिवाली के बाद मार्केट में करेक्शन आएगा तब वहाँ पर आपको ज़रूरत पड़ेगी पैसों की, ताकि आप थोड़ा और इन्वेस्ट कर सकें नीचे के लेवल पर। HCL Tech बारह सौ रुपये के आसपास मौके मुझे नज़र आते हैं, अगर खरीदारी नहीं करी है तो, तो थोड़ी क्वांटिटी बारह सौ के ऊपर खरीदो, वहाँ से हर सौ रुपये की गिरावट पे ऐड करते चले जाओ लॉन्ग टर्म के लिए। और डेफिनेटली साल में दमखम है इसमें कि चौदह सौ पंद्रह सौ रुपये का लेवल टच कर सकता है ये, तो नज़र रखिएगा इस कंपनी के ऊपर। और ये देखिए कुछ शेयर्स ऐसे होते हैं, मैं हमेशा कहता हूँ कुछ शेयर्स में ट्रेडिंग करनी चाहिए, कुछ में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, और HCL Tech एक इन्वेस्टमेंट करने लायक शेयर है, क्योंकि देखिए डिविडेंड तो आपको सालाना अच्छा पे करेगा ही हर साल। आप देखें यहाँ पर इस बार साल में भैया पांच बार डिविडेंड पे कर रहा है ये दो हज़ार इक्कीस में। बोनस भी अगर देखें तो अच्छा खासा बोनस पे करता है, दो हज़ार उन्नीस में किया, पंद्रह में किया, छः में किया।
आगे भी करता रहेगा। ये कंपनी की ग्रोथ बहुत ही शानदार रहने वाली है आने वाले वक्त में भी। और देखिए आईटी कंपनियां की अगर मैं बात करूं, टेक्नोलॉजी कंपनी की मैं बात करूं, तो इनका फ्यूचर बेहतर ही है। समय के साथ साथ टेक्नोलॉजी और बेहतर तरीके से इवॉल्व होगी और ऐसे में जो कंपनियां अच्छा खासा पैसा रखती है, महारत रखती है, उसमें आपको तेज़ी ही देखने को मिलेगी। तो फ्यूचर के ऊपर पैसा लगाइए। और, और एक चीज़ अगेन कह दूं यहाँ पर, देखो ऑल टाइम हाई से मार्केट बैठा है तो पैसा थोड़ा बचा के भी रखिएगा, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी ऐड करिए, एचसीएल में खरीदारी करिए। लॉन्ग टर्म का प्लान है तो बने रहिए यहाँ पर, शॉर्ट टर्म का प्लान है तो, तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेके निकल सकते हैं यहाँ से। दूसरी बात, फ्रेश बाइंग अगर आप करना चाहो तो बारह सौ रुपये का लेवल मुझे पसंद आता है खरीदारी के लिए। और नतीजे के बाद जैसे कि हमने देखा कि भैया टीसीएस के शानदार रिजल्ट्स थे, फिर भी आज साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट थी। यही ट्रेंड एचसीएल में भी फॉलो होने वाला है, यही ट्रेंड विप्रो में भी फॉलो होगा, यही ट्रेंड जो है वो इन्फोसिस में भी फॉलो होगा। तो उस चीज़ को भी यहाँ पर याद रखिएगा, क्योंकि पिछले साल भी, सॉरी पिछले क्वार्टर में भी ये चीज़ देखने को मिली थी और इस क्वार्टर में भी टीसीएस के साथ इस ट्रेंड की शुरुआत हो चुकी है कि रिजल्ट्स भले ही कितने भी अच्छे क्यों ना आए हो, प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर देखने को मिल रही है रिजल्ट्स के बाद। तो यही कहूँगा, नज़र रखिए कंपनी के ऊपर, लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और HCL Tech के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.